जो त्यौहार आप मना रहे हैं किस तरीके से और कैसे मनाया जा रहा
पहले तो मैं आपका धन्यवाद करती हूँ कि आप एक अच्छा मैसेज लाइव चैनल के थ्रू बताना चाह रहे हैं। ये एक हिंदू धर्म में जिस तरह से मनाया जाता है शांतिपूर्वक और बड़े ही धार्मिक तरीके से इस जन्माष्टमी के अवसर को हम लोग मनाते हैं और सभी रल मिलकर पूरी समिति के लोग इसमें सहयोग करते हैं और बढ़ चढ़कर इसमें हिस्सा लेते हैं।
है। शिवशंकर तिवारी जी, मैं उनसे भी दो शब्द पूछता हूं कि मंदिर में श्री कृष्ण भगवान की पूजा किस तरीके से और कैसे की जा रही है।
पहले तो जय श्री राम, और मैं VANDE BHARAT NEWS का अभिनंदन और स्वागत करता हूं कि सनातन संस्कृति की हर कार्यक्रम को बड़ी उत्सुकता के साथ, प्रसन्नता के साथ आप दूर दराज के एरिया में जा कर के और कवरेज करते हैं और जन जन तक पहुंचाने का कार्य करते हैं। सबसे पहले सनातन धर्म की जय। आज जन्माष्टमी का एक पावन पर्व है जो सनातन धर्म की। आज भाद्रपद कृष्ण पक्ष अष्टमी तिथि, दिन सोमवार, भगवान का जन्म भी भाद्रपद कृष्ण पक्ष अष्टमी तिथि और दिन बुधवार था, रोहिणी नक्षत्र था, आज भी रोहिणी नक्षत्र है। तो आज के पावन पर्व पर मैं सभी भक्तों को हार्दिक बधाई और अभिनंदन देना चाहूँगा। और किस प्रकार से प्रभु की वंदना करना चाहिए, कैसे प्रभु की आराधना करना चाहिए, जिससे इस कलकालिक जीवन में हम सभी को सुख समृद्धि प्राप्त हो। तिथि तीस अगस्त दो हज़ार इक्कीस, दिन सोमवार, कृष्ण जन्मोत्सव जन्माष्टमी के पावन पर्व पर सभी भक्तों का वहाँ तो केवल आनंद ही आनंद है। आनंद का कोई पर्याय या पर्यायवाची नहीं होती है। आनंद का परमानंद हो सकता है, अति आनंद हो सकता है। जैसे सुख का दुख होता है, रात्रि का दिन होता है सुख और लाभ का हानि होता है, किंतु आनंद का आनंद ही होता है। और अभी हम रात्रि बारह बजे जब भगवान का जन्मोत्सव होगा तो हम <clears throat> एक छोटा सा भजन करेंगे कि नंद की आनंद भयो जय कन्हैया लाल की, घोड़ा दीना पालकी दीना और दीना लाल की। तो भगवान का दूसरा नाम आनंद भी है और आनंद कन की जब प्राप्ति हो जाए तो समझना चाहिए कि प्रभु की पूर्ण कृपा हो गई। तो आज के दिन हर व्यक्ति को प्रभु की प्रसन्नता के लिए व्रत करना चाहिए, प्रभु की आराधना करना चाहिए। प्रभु के चरणों में जो भगवान ने हमको शक्ति भक्ति दी है उसे निर्मल भाव से भगवान के चरणों में समर्पित करना चाहिए। ऐसा करने से प्रभु बांके बिहारी जी पूर्ण कृपा प्रदान करते हैं, जनमानस में आनंद की बौछार करते हैं। और दूसरी, आज मैं भगवान के चरणों में एक दिव्य प्रार्थना करूंगा कि हमारे जो विश्व पटल में महामारी का प्रादुर्भाव है, इस कोविड नाइन्टीन का प्रादुर्भाव है, जिससे जनमानस पूर्णतः असंतुलित है, दुखी है, परेशान है, अन्य अनेकों प्रकार के कष्ट हैं। तो मैं प्रभु के चरणों में अपनी समिति और मंदिर के सभी सदस्यों की तरफ से बाकी बिहारी के चरणों में प्रार्थना करना चाहूँगा कि ये बीमारी शीघ्रता के साथ इस धरा से लुप्त हो जाए, सभी आनंदमय जीवन को व्यतीत करें, सभी यश और कीर्ति को प्राप्त करें। इन्हीं शब्दों के साथ जय श्री कृष्णा।
कब से मना रही है?
आपका प्रश्न अति दिव्य है। देखिए, ये जे जे कॉलोनी है। जे जे कॉलोनी कहीं कहीं से उठ कर के यहाँ सन उन्नीस सौ छिहत्तर और सतहत्तर के बीच में आई। यहाँ पर लोग आकर के बसे। हमारी देखिए सनातन संस्कृति का एक सबसे बड़ा महत्व है। सनातन संस्कृति को लुप्त करने के लिए मुगलों ने बहुत बड़ा प्रयास और प्रयत्न किया, लेकिन कभी लुप्त नहीं हुई और ना ही कभी लुप्त होगी। हम किसी के धर्म को छोटा नहीं कहते, लेकिन अपने धर्म की ध्वजा को कभी छोटा होने नहीं देंगे। ये हमारा सबका संकल्प होना चाहिए। राष्ट्र प्रेम, धर्म प्रेम, सबसे पहला प्रेम राष्ट्र प्रेम है, दूसरा अपना धर्म है। तो सनातन संस्कृति की ऊंचाइयों में ले जाने के लिए, ऊंचा रखने के लिए हम सबका प्रयास होना चाहिए। तो देखिए, मैं एक प्रेम की बात करता हूँ कि जब ये कॉलोनी आई, हमारे एक गरीब भाई लोग थे, उन्हें भगवान का मंदिर चाहिए था। तो एक, एक ये टैक्सी स्टैंड था, इस पर माँ की एक छोटी सी मूर्ति रखी। इसके बाद भक्तों के द्वारा दिव्य माँ की स्थापना की गई और तभी से दिव्य शक्ति यहाँ विराजमान है, लोगों का कल्याण करती है। ये प्राचीन स्थल है और ये सिद्ध स्थान है। जिसने यहाँ अंतरात्मा से मन्नत मांगी उसकी मन्नत पूर्ण होती है। उसी समय से ये अन्य अनेकों प्रकार के जितने हमारे सनातन संस्कृति के त्यौहार साल भर में आते हैं, सब छोटा बड़ा करके और बड़े हर्ष के साथ हम लोग ऐसे मंदिर समिति और सदस्य और पुजारी सभी मिलकर मनाते आ रहे हैं। जय श्री कृष्ण।